हेलो दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel SK study point में। आज जो हम डिस्कस करेंगे वो Mensuration होगा, क्योंकि हम पिछली वीडियोस में Trigonometry की एक पाँच वीडियोस की एक सीरीज़ दे चुके हैं। अब इस वीडियोस में जो हम करने वाले हैं वो Mensuration, और Mensuration का बेसिक लेवल से लेकर हम आगे उसे हायर लेवल तक ले चलेंगे। हम बेसिक फार्मूलाज आज की वीडियो में जानेंगे और बेसिक फार्मूलाज के बाद हम Mensuration के एडवांस क्वेश्चंस तक हम पहुंचेंगे। ठीक है, तो आज हम केवल आज की वीडियोज़ में सिंपली हम Mensuration जानेंगे, Mensuration के जो फार्मूलाज हैं उन्हें जानेंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ दो फिगर लिए हुए हैं। एक फिगर है स्क्वायर का, ठीक है ना, एक फिगर आपके पास है square and second figure figure है क्यूब। ठीक है, तो हम फिगर स्क्वायर के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले काम। पहले तो समझ लीजिए Mensuration होता है एक मेजरमेंट, यानी कि आपको कोई फिगर दिया है या आपके पास कोई शेप है और उस शेप के आपको मेजरमेंट करनी है, तो उस मेजरमेंट को करने को ही हम Mensuration कहते हैं। ठीक है, Mensuration के अलग अलग फिगर हो सकते हैं, उन फिगरों के अकॉर्डिंग ही हमें वर्क करना होगा। ओके, तो ये हम देख सकते हैं। चलिए फिलहाल हम देखते हैं स्क्वायर। तो स्क्वायर का क्या होता है, देखिए इसकी चारों साइड है। स्क्वायर को क्या होता है, स्क्वायर में क्या होता है कि स्क्वायर की आपको चारों साइड है इक्वल होती हैं। समझ लीजिए ये ए, ए मैं ए साइड कह देता हूं, तो ये इसकी चारों साइड कैसी होंगी, इक्वल। इसकी लेंथ होती है इसमें और ब्रेड्थ होती है। ठीक है, जब जब हम देख रहे हैं कि लेंथ और ब्रेड्थ है तो दोनों कैसी होंगी, इक्वल होंगी। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि एरिया होगा, एरिया होगा स्क्वायर का, वो क्या होगा, L into B, length into breadth. And इसे हम कह सकते हैं, जब देखिए लेंथ और ब्रेड्थ ए ए हैं तो हम इसे ए स्क्वायर भी कह सकते हैं, यानी कि साइड का, यानी भुजा का स्क्वायर भी कह सकते हैं। यानी कि एरिया अगर हम बात करें स्क्वायर की तो भुजा का स्क्वायर होगा। देखिए अब यहां से मैं इसे ऐसे तरीके से ड्रॉ कर दूं तो इस चीज को हम कहते हैं डायगोनल। क्या कहते हैं, डायगोनल। और डायगोनल को हिंदी में कह देते हैं विकर्ण। क्या कह देते हैं, विकर्ण। तो विकर्ण, विकर्ण अगर मैं देखूं यहाँ पे तो विकर्ण की बात करूं तो विकर्ण देखिए इसमें कितनी साइड है, टू साइड, तो यहाँ पे होगा under root two A. Okay, under root two A होगा, ये विकर्ण होगा। क्लियर, क्लियर। तो यहाँ पे देखें इसमें आयतन नहीं होता है सर, ठीक है, इसमें एरिया ही होता है। अब यहाँ पे देखो three one dimension, three one dimension में अगर हम चलते हैं तो इसमें क्या है, हाइट बढ़ जाती है। आपने देखा होगा, आपने आ, देखे होंगे पेपर बैंड, पेपर बैंड में क्या होता है, एक साइड बढ़ जाती है जिसे हम हाइट कहते हैं। वैसे लेंथ और ब्रेड्थ है जो होगी तो वो स्क्वायर होगा, और इसमें अगर एक और साइड हाइट बढ़ जाएगी तो उसे हम कह देंगे हाइट। और हाइट जब बढ़ जाती है, हाइट जब बढ़ जाती है, ये हाइट जब बढ़ जाती है तो हम इसे थ्री वन डायमेंशन में ले लेते हैं, क्योंकि इसमें थ्री साइड्स होती हैं, एल सॉरी एल बी और एच होती हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, तीनों साइडें इक्वल होती हैं। क्या होती हैं, इक्वल। तो हम इसमें वॉल्यूम की बात करेंगे, क्या कहेंगे, वॉल्यूम। तो इसका वॉल्यूम जो होगा वो क्या होगा, भुजा क्यू। कितना होगा? भुजा क्यू या साइड का क्यू। ओके, ए का क्यू कह सकता हूं या एल का क्यू, जो भी है, एक साइड को आप कंपैरिजन कर लेंगे तो वही होगा। ठीक है, तो देखें लेटरल Surface area की बात करूं तो लेटरल Surface area में क्या होगा, आपके पास फोर साइड्स होंगी, चारों कोने का बाहरी सतह को हम देखेंगे, बाहरी सतह में क्या चार साइड होंगी और उनका स्क्वायर रहेगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ का स्क्वायर रहेगा, फोर इंटू साइड का साइड का स्क्वायर रहेगा। ठीक है, और पूरा होल की बात करेंगे, टोटल Surface area की बात करेंगे, टोटल Surface area में हम देख पाएंगे कि हमारे पास सिक्स साइड होंगी, वन टू थ्री, देखिए कोई भी सिक्स साइड ले लीजिए, length into breadth into height, ये तीन ये हो गई और तीन ही इधर साइड की होंगी, तीन ही इधर साइड की होंगी, तो हमारे पास टोटल कितनी होंगी, सिक्स होंगी। तो इसे हम टोटल Surface area कहेंगे। विकर्ण के लिए हम देख पाएंगे एक साइड से तीन होती है तो अंडर रूट थ्री इंटू भुजा, ओके, ये रहेगा। ओके, नेक्स्ट चलता हूँ। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिलेंडर की। ठीक है, सिलेंडर का होता है, देखिए ये रिंग को जोड़ दें तो रिंग को हम कहते हैं सर्कमफ्रेंस। क्या कहते हैं? रिंग को कहते हैं सर्कमफ्रेंस। आपने पढ़ा ही होगा, रिंग जो होती है ये होती है सर्कमफ्रेंस, जो कि सर्किल से ली जाती है। बेसिकली इसका फॉर्मूला जो होता है वो टू पाई आर होता है, ओके, सर्कमफ्रेंस का। तो हम आयतन की बात करेंगे इसके तो, तो आधार का क्षेत्रफल होता है, आधार का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. आधार का क्षेत्रफल हम बात करेंगे तो पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। और एच इसकी हाइट हो गई, एच क्या हो गई, हाइट। तो इसका जो आयतन का फॉर्मूला बनेगा वो क्या रहेगा, पाई आर स्क्वायर एच. आयतन को कहते हैं वॉल्यूम, क्या कहते हैं, वॉल्यूम। ओके, वक्र पृष्ठ की बात करेंगे तो आधार की परिमाप, ठीक है, आधार की परिमाप और इंटू ऊंचाई, आधार की परिमाप और इंटू का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो वो, वो होगा आपके पास क्या, वक्र पृष्ठ। क्या होगा, वक्र पृष्ठ। ठीक है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल की जब हम करेंगे तो टू पाई आर एच होगा। क्या होगा, टू पाई आर एच. ठीक है, वक्रफल के क्षेत्रफल की बात करेंगे, वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल की, यानी कि सिलेंडर के वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल की बात करेंगे तो हमें टू पाई आर एच मिलने वाला है। ओके, तो अब हम करने वाले हैं संपूर्ण पृष्ठ, total surface area. Total surface area की बात करेंगे तो देखिए इसको प्लस कर देंगे और इसको प्लस कर देंगे तो टू पाई, सॉरी इसको प्लस करेंगे और इसको प्लस करेंगे तो देखिए आपके पास टू पाई आर एच और पाई आर स्क्वायर. तो आपका जो प्लस करने पर जो बचेगा टू पाई आर कॉमन आएगा, टू पाई आर कॉमन आएगा और एच प्लस आर ब्रैकेट के अंदर होगा। ठीक है, ये आपका रहेगा टोटल Surface area. देखिए भाई, आपको ये फॉर्मूले हंड्रेड वन परसेंट लर्न करने पड़ेंगे क्योंकि आगे की वीडियो में मैं इन्हीं वीडियो के मैं इन्हीं फॉर्मूलों के आधार पर मैं चलने वाला हूँ। ओके, इसमें मैं नया कुछ नहीं ऐड करने वाला, केवल फॉर्मूलेज बेस्ड ही क्वेश्चन कराऊंगा। फिर एडवांस लेवल जितना भी आएगा वो मैं अलग तरीके से बताऊंगा आपको कि इनको इस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है, तब हम उन्हें करेंगे। ओके, तो आपको ये फॉर्मूले तो लर्न करने ही पड़ेंगे हर हालत में, चाहे कुछ भी हो जाए। देखिए नेक्स्ट चलते हैं कौन की तरफ। कौन जब हम देख पाते हैं तो देखिए कौन ये, ये जो होता है ना, ये इससे हम कहते हैं तिर्यक ऊंचाई, इसे हम लेंथ भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं? लेंथ, या स्लेंट हाइट कह देते हैं। क्या कह देते हैं? स्लेंट हाइट कह दीजिए या तिर्यक ऊंचाई कह दीजिए। क्या कह दीजिए? तिर्यक ऊंचाई, इसे कह देते हैं तिर्यक ऊंचाई। ओके, ये आप जानते ही हैं, इसका तो आपका परिचय सर्किल में भी हो जाता है, ठीक है। यहां से देखिए सेंटर से, सेंटर से, सेंटर से और जो सर्कमफ्रेंस तक की डिस्टेंस जो होती है उसे हम रेडियस कहते हैं। एंड सर्कमफ्रेंस से सर्कमफ्रेंस तक की जो कि सेंटर से होकर जाने वाली जो हाइट होती है उसे हम कह देते हैं क्या, उसे हम कह देते हैं आपका डायमीटर, डायमीटर। ओके, तो डायमीटर क्या होता है? डी, ठीक। और आर जो होती है वो रेडियस होती है, लेंथ जो होती है स्लेंट हाइट होती है, हाइट हाइट ही होती है कौन की, ठीक है। तो अगर मुझे हाइट की बात करें, देखिए तिर्यक ऊंचाई की बात करेगा यानी स्लेंट हाइट की बात करेगा तो मैं जानता हूं उससे अंडर रूट के अंदर H square plus R square होता है, यानी कि एल इज इक्वल टू। यहाँ पे हमें एक और चीज देखने को मिल जाती है, अगर मैं एल स्क्वायर करूं तो H square plus R square भी मिल जाता है, और अगर मैं आर स्क्वायर की बात करूंगा तो देखिए ये इधर आ जाएगा L square minus H square, और ये अंडर रूट जैसी मैं लगाऊंगा यहाँ पे तो ये ये हट जाएगा, तो आर की वैल्यू ये निकलेगी, आर की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं, और एच की वैल्यू आप निकालना चाहेंगे तो आपको L square minus R square इस तरीके से वैल्यू, तीनों वैल्यू याद रखनी पड़ेंगी। यानी हाइट अगर आपके पास देखिए एल दिया हुआ है और आपको आर निकालना है, एल और मतलब समझिएगा तीन चीजें हैं आपके पास, एल, एच और आर, कोई दो चीज दे रखी हो और तीसरा निकालना है तो उसके लिए आपको इन तीनों से ये तीनों फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे। ओके, तो अगर मैं कोन के वॉल्यूम की बात करूं तो देखो कोन का वॉल्यूम है one upon three area of base, यानी कि एरिया जो बेस है पाई आर, इस पाई आर स्क्वायर, और एच जो है हाइट है, ठीक है। एरिया आप जानते हैं बेस यानी बेस ये है सर्कमफ्रेंस का, तो एरिया जो होता है जो होता है पाई आर स्क्वायर सर्किल का, और pi R square into H. Okay, तो पाई आर स्क्वायर एच. वक्र पृष्ठ की बात करूंगा तो वन अपॉन टू, वक्र पृष्ठ की बात करूंगा तो वन अपॉन टू आधार की परिमाप पाई आर, ठीक है, और ऊंचाई एल, ठीक है, तिर्यक ऊंचाई जो है वो एल हो जाएगी, क्या हो जाएगी, पाई आर एल होगी। ओके, ठीक। संपूर्ण पृष्ठ की बात करने वाला हूं तो ये होता है pi R L, same cylinder की तरह पाई आर और एल प्लस आर, ये आपको लर्न करने पड़ेंगे भाई, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये करिएगा इन्हें रट्टा मार लीजिएगा, और ये आपको रटने ही पड़ेंगे हर हालत में, और आपके माइंड में रहने चाहिए एग्जामिनेशन तक, ठीक है। इनके हर एक हर एक फॉर्मूले के ऊपर आपको मिनिमम पांच क्वेश्चन लगाने हैं, और जैसे ही आप पांच क्वेश्चन लगाएंगे तो वो फॉर्मूला आपके माइंड में सेट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर की बात करें तो ये सिंपल सा है, हेमिस्फीयर का डबल कर देंगे तो वो स्फीयर हो जाएगा।
देखिए हेमिस्फीयर की बात करूँगा तो volume two upon three pi r cube, ये सिंपल है। अगर मैं फुल की बात करूँगा तो फोर अपॉन थ्री शायद आगे होगा, आपको मिलेगा इसमें four upon three pi r cube हो जाएगा। वक्र पृष्ठ की बात करूँगा तो टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा और संपूर्ण पृष्ठ की बात करूँगा तो थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो नॉर्मल सी बात थी, ये आपको आना ही चाहिए, ठीक है। देखिए इसमें इसको फुल करने पर आपको आ, ये जो है इसमें फुल वाला दिया नहीं आपको सर्किल, सॉरी स्फीयर गोला नहीं दिया है इसमें, अर्धगोला ही दिया है, फुल होना चाहिए, मतलब वॉल्यूम आपको वॉल्यूम याद रखना है आपको क्या होने वाला है, ठीक है। तो वॉल्यूम होता है four upon three pi r cube उसका, ओके। तो जब फुल की बात आएगी तो मैं फुल का भी बता दूँगा आपको, जैसे ही फुल का कहीं फिगर जिक्र आएगा तो मैं बता दूँगा। अभी फ़िलहाल आज की वीडियो में केवल इतना ही था, ज़्यादा नहीं था। मेरा कल लैपटॉप डैमेज हो गया तो इस कारण से मैं वीडियो बना नहीं पाया, तो जल्दबाजी में मैंने ये वीडियो बना दिया है आपके लिए, क्योंकि अगली वीडियो जो है Mensuration पे बड़ी आने वाली है और Mensuration के जितने भी आ, मैं बेसिक क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को पहले उठाऊँगा और उन बेसिक क्वेश्चंस से आपको आगे की ओर ले जाऊँगा। तो आप आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें बेसिक एजुकेशन के लिए और बेसिक एजुकेशन से एडवांस तक जाने के लिए, ठीक है। और जिन बच्चों को नीडेड है, यानी कि जो बच्चे नीडी हैं इस जो है टेंथ क्लास की एजुकेशन के लिए, उन्हें आप कृपया करके फॉरवर्ड करिए। निःशुल्क एजुकेशन आप मेरी ऐप पर ले सकते हैं, मेरी ऐप बहुत जल्द आने वाली है। ओपन विंडो एजुकेशन की तो आ चुकी है, ओपन विंडो एजुकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, open window education. But S K study point के भी आना बाकी है, तो आप SK Studypoint की ऐप के लिए अभी थोड़ा पेशेंस बनाएँ और उसमें निःशुल्क कोर्सेज रहेंगे कुछ बच्चों के लिए और कुछ के लिए पेड रहेंगे। जो एडवांस लेवल के क्वेश्चन, मतलब एडवांस लेवल के बच्चे होंगे उनके लिए पेड रहेगा और जो बेसिक बच्चे होंगे उनके लिए निःशुल्क रहेगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।